हेलो काईश वेलकम बैक टू देशी स्पार्क आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्ती बलेनो 2022 CNG को लेकर और काफी लोग के कमेंट्स आते हैं कि बलेनो CNG में कब तक लाँच होने वाली है और काफी लोग पूछते रहते हैं कि बलेनो CNG के लाँच डिट की बात करते हैं तो कुछ बड़े उटेभा मार्ती अपनी अठीका के फेचल लाँच कर दिया है इस हिसाब से तो बलेनो CNG अपरैल में नहीं आने वाली है बलेनो CNG में मैं लाँच तक लाँच होने की काफी ज्यादा चांसेस हैं यहीं लग भी रहा है कि Blano CNG मैं लास्ट तक लाउंच होने वाली है इसका टेस्टिंग काफ़ जादा देखा जा रहा है आज कल इसका साथ हमें Toyota Galanza भी CNG में देखने को मिल जाएगा जिसका लाउंच डेट Blano CNG के लाउंच होने के एकाद महिने के बाद होने माला है Blano के इंजन की बात करते हैं तो जो सेम इंजन डिजायर में आता है 1.2 लिटर का यहीं इंजन हमें Blano में देखने को मिल जाएगा CNG में और यहीं सेम इंजन हमें Toyota की गलैंजा में देखने को मिल जाएगा अल्मोस्ट दोनों कारे सेम हैं बस फर्क इतना है कि Toyota का लोगो और मार्टी सुचकी का लोगो बाकि कोई भी बहुत बड़ा मेजर डिफरेंस गलैंजा और बलैनों के बीच में नहीं है तो अगर आप भी कोई premium hatchback CNG कार में लेने की planning में है तो आप एकाद महिने और रुख जाईए क्योंकि ये दोनों कारे CNG में आने वाली है और दोनों ही कारों में काफी अच्छा features आते हैं वैल जैसा आप जानते हैं कि आज कल CNG का rate भी काफी जादा बढ़ा है तो लोग के मन में एक doubt आता है कि क्या future में CNG कार लेना वर्थ होने वाला है क्योंकि आज कल कुछ हेरियास में CNG का दाम 50-90 रुपए पर केजी तक हो गया है और 90 रुपए पर केजी CNG का दाम justify तो नहीं करता CNG का लेने के बाद लोग के अंदर में एक अलग ही insecure feeling होती है और बार-बार CNG का refilling कराना CNG station पर line में लगना ये अलग ही frustration होता है अगर इस हिसाब से बात करें CNG का दाम 90 रुपए पर केजी फिर तो ये कहीं से भी justify नहीं करता इससे अच्छा है कि आप डीजल कार की तरफ चले जाए क्योंकि डीजल और CNG कारों में ज्यादा mileage में difference नहीं होता है तो अगर आगे ऐसे ही CNG का दाम बढ़ता जाएगा फिर तो CNG कार लेना बिल्कुल भी worth नहीं होने वाला है CNG कार से अच्छा रहेगा कि आप डीजल कार की तरफ ही चले जाना बाकि आपका क्या राय है CNG डीजल और पेट्रोल को लेकर आप comment में जरूर बताना अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप वीडियो को लाइक कर देना चैनल के सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो को अन तक देखने के लिए धन्यबाद